हेलो दोस्तों, मैं Priyanka, Indian flavours by Priyanka में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से एक नई recipe, बहुत ही टेस्टी recipe लेकर आ गई हूँ। तो अगर आपको मेरी recipe पसंद आएगी तो लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए देखिए मैंने आज क्या बनाया है, तो फिर मैं स्टार्ट करती हूँ।
तो दोस्तों, आज जो मैंने आपसे recipe शेयर की है वो बिल्कुल ही बहुत ही आसान है, लेकिन बनती बहुत ही चटपटी, बहुत ही जायकेदार है। तो इसके लिए मैंने काला चना ले लिया था, भिगो दिया था रात में। इसको मैंने एक कटोरी लिया था, उसमें मैंने तीन चार हरी मिर्च और दो बड़े बड़े प्याज ऐसे कट करके डाल दिए हैं। देखिए सभी चीज़ों को एक साथ प्रेशर कुकर में इस तरह से डाल देना है। और यहाँ पर मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं कम से कम आठ से दस। अगर आप नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। यहाँ एक टमाटर लिया है, ऊपर से मैंने यहाँ पर सरसों का तेल ऐड किया है दो बड़े चम्मच। यहाँ नमक स्वाद के अनुसार, हल्दी डाल दी है और यहाँ पर थोड़ा सा जीरा और जो गरम मसाला है वो डाल दिया। अब यहाँ पर तीन चार सीटियाँ मैंने लगा दी थी और ये देखिए बहुत अच्छे से ये पक चुका है। नीचे देखिए यहाँ पर पानी इसने थोड़ा सा छोड़ दिया है क्योंकि मैंने प्याज डाला था और पानी बिल्कुल पहले नहीं डालेंगे, पर जब आप इसको पहले के समय आप पानी नहीं डालेंगे। और यहाँ पर देखिए बन के तैयार हो गया है और ये मैंने सत्तू के पराठे के साथ इसको सर्व किया था। बहुत ही टेस्टी लगा दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Bye bye.